Hello दोस्तों, Electrical Beast में फिर से आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने लेकर आया हूं कि स्पीड सीलिंग फैन में जो आठ Coil की है, आठ प्लस आठ की है, उसमें अगर एक Coil स्टार्टिंग वाइंडिंग की जल जाती है तो उसके लिए आप क्या करेंगे। जैसे क्या आपको पूरी पंखा रिवाइंडिंग करना पड़ेगा या आपको सिर्फ एक ही रिवाइंडिंग करना पड़ेगा या फिर एक से ज़्यादा रिवाइंडिंग करना पड़ेगा। और इस हाई स्पीड पंखे की फुल वाइंडिंग डाटा भी बताऊंगा। तो ये सब बातें मैं आपको बताऊंगा और मैं ये भी बताऊंगा कि अगर आप ये जली हुई Coil को निकाल लेते हैं तो आप कैसे टेस्ट करेंगे कि आप जानेंगे कि आपकी सारे Coil सही है या ख़राब है। क्योंकि कोई कोई Coil ऐसा भी होता है जो दिखने में सही दिखता है लेकिन अंदर से शॉर्ट कर दिया रहता है। तो ये सारे बातें मैं आपको बताऊंगा कि इसका टेस्टिंग कैसे की जाएगी और इस पंखे को बनाकर भी आपको दिखाऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को पूरी देखिएगा बिना स्किप किए हुए। तो दोस्तों ये सीलिंग फैन जो छत्तीस इंच ब्लेड वाली सीलिंग फैन है, इसकी एक Coil जल गई है स्टार्टिंग का। एक Coil अगर आपके पंखे को जलती है तो इसके लिए कोई भी चाहेगा कि एक ही Coil बने, ज़्यादा पैसा खर्च इन्वेस्ट ना हो इसमें। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हम चेक करेंगे कि हमारी जो ये Coil जली हुई है तो इसके अलावा हमारी बाहर वाली जो वाइंडिंग है वो ठीक है कि नहीं। तो दोस्तों ये तीन वायर इसमें से निकली हुई है, जो एक रनिंग और एक स्टार्टिंग को ये कॉमन बना दी गई है, जो लाल वाले तार से निकली हुई है और हरा वाला तार से स्टार्टिंग वाइंडिंग निकली हुई है और ये पीला वाला तार ये जो खाली दिखाई दे रही है जो यहाँ से जल गई है, इस Coil के चक्कर में ये भी जल गई है। ये रनिंग वाइंडिंग की लीड है। तो सबसे पहले इसको टेस्ट करते हैं दोस्तों टेस्टिंग सीरीज लैम्प से कि हमारी वाइंडिंग की पोजीशन क्या है। स्टार्टिंग वाली तो एक, एक जली गई है और बाहर वाली वाइंडिंग है रनिंग वाइंडिंग की पोजीशन क्या है। तो एक कॉमन में और एक रनिंग वाइंडिंग में हम टेस्टिंग सीरीज लैम्प लगाएंगे। हमारी बल्ब ग्लो कर रही है, इसका मतलब हुआ कि वाइंडिंग मेरी बाहर वाली ठीक बता रही है। और स्टार्टिंग वाइंडिंग को मैं चेक कर रहा हूँ तो स्टार्टिंग वाइंडिंग भी बल्ब ग्लो कर रही है, लेकिन जो Coil जली हुई है इसके सामने मैग्नेट नहीं बन रही है और बाकी सारे Coil में मैग्नेट बन रही है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपसे एक बात बताता चलूँ कि अगर अंदर वाली वाइंडिंग की यानी स्टार्टिंग वाइंडिंग की एक Coil जल जाती है तो ये जली हुई Coil को तो निकालना ही पड़ेगा, लेकिन इसके अलावा भी रनिंग वाइंडिंग की दो कॉइलों को निकालना पड़ेगा, उसके बाद से ही स्टार्टिंग वाइंडिंग की Coil बाइंड हो पाएगी। तो सबसे पहले इस Coil के ऊपर वाली दोनों Coil को यानी इसको और इसको दोनों को निकालना पड़ेगा, फिर हम इस Coil तक पहुंचेंगे। तो दोस्तों निकालने से पहले इसको काटना कहाँ से है इसका ध्यान देना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों ये अलग अलग Coil है, ये तो बहुत ही आसानी के साथ अलग अलग Coil निकल जाते हैं। जो Coil एक में रहते हैं उसमें थोड़ा सा दिक्कत होती है। तो हमको काटना है इस Coil को और इस Coil को। तो इस Coil को काटने से पहले इसके बगल इसके साइड वाले Coil को देखा जाएगा दोस्तों कि इसमें से इसमें से जो कनेक्शन हो रही है वो किधर से है, इस साइड से है या इस साइड से। इस Coil से जो इस Coil में कनेक्शन कनेक्ट हो रही है वो इस साइड से है। देखिए आपको दिखाई दे रहा होगा ये ये कनेक्ट की गई है। तो ये Coil को नहीं काटना है, इस Coil को हमको काटना है। तो कनेक्ट जिधर से की गई है उधर से हम इस Coil को काटेंगे। तो यहाँ से काटेंगे तो ये हमारा जो लीड है, कनेक्शन लीड, ये बच जाएगी और ये वाला Coil आसानी के साथ बाहर निकल जाएगा। तो बिल्कुल आराम से कटर से इस Coil को काटेंगे ताकि इस Coil को काटने से पहले इस Coil में कोई टचिंग ना हो। तो आइए इसको आसानी से काट लेते हैं। तो दोस्तों मैंने इस Coil को काट लिया है। अब इस Coil को जैसे काटेंगे तो इस Coil का जो लीड है वो अपने आप बाहर आ जाएगी। जैसे कि ये लीड ये लीड बाहर आ गई। यही लीड मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों। ये लीड बच गई तो समझ लीजिए कि ये Coil बच गई। ये लीड आ गई। अब इस Coil को आसानी के साथ बाहर हम खींच सकते हैं। इसको बाहर खींचने से पहले ये ध्यान देना है दोस्तों कि साइड का कोई भी Coil ख़राब ना हो जाए। इसको खींचते समय बहुत ही आराम से इसको ऊपर की तरफ खींचा जाएगा। देखिए जैसे मैं खींच रहा हूँ, ये ये Coil बाहर आ गई। ये Coil बिल्कुल ठीक थी दोस्तों, लेकिन इस Coil के जलने की वजह से इस Coil को निकालना पड़ रहा है और फिर इस Coil को भी निकालना है। तो वैसे ही निकालेंगे जैसे इस Coil का लीड देखे थे कि यहाँ से बैक साइड से कनेक्ट कर रही है, तो इस Coil का इस Coil से लीड देखेंगे कि कहाँ से कनेक्ट कर रही है। तो इसका भी बैक साइड से ये कनेक्ट कर रही है, लेकिन ये Coil इधर से आकर और इसमें गई है, तो इसमें गई है तो इस लीड को बचाने के लिए इस Coil को इस साइड से काटना पड़ेगा। तो आइए इस Coil को ऊपर से काटते हैं। अब इसको ऊपर से निकालेंगे। देखिए बहुत ही आराम से निकालना है कि ये वाली लीड टूट ना जाए। जो कनेक्शन जोड़ रही है ये वाली लीड इस Coil से टूट ना जाए। टूट जाएगी तो फिर इस Coil को भी काटना पड़ेगा दोस्तों, लेकिन इसको हमको बचाना है। देखिए बिल्कुल बच गई, ये Coil भी निकल गया और ये लीड आसानी के साथ बच गई। तो देखिए ये लीड बच गई इस Coil की। तो दोस्तों इस Coil की ये लीड है और इस Coil की ये लीड है जो दिखाई दे रही है। अब दोनों लीड दोनों Coil का फिट है। अब हमको ये जली हुई Coil को निकाल लेना है। तो इस जली हुई Coil को फिर आसानी से काट देंगे, कोई दिक्कत नहीं, कोई झंझट नहीं इसको काटने में। दोस्तों इस Coil में भी जो जली हुई Coil है, इस Coil में से भी इस Coil से कनेक्ट कर रही है ये लीड जो दिखाई दे रही है, इसको बचाना है हम लोगों को। तो इसको बिल्कुल आराम से ऊपर की तरफ इसको खींचेंगे ताकि लीड ये टूट ना जाए, कनेक्शन टूट ना जाए। देखिए निकल गई। सबसे पहले हमको कनेक्शन को अलग कर देना है। देखिए ये कनेक्शन है इस Coil का जो इस Coil से जोड़ रही थी, ये कनेक्शन बिल्कुल बच गई। अब इसको हम ऊपर की तरफ खींच लेंगे। देखिए दोस्तों ये जली हुई Coil बाहर निकल गई, ये Coil जली थी ये बाहर निकल गई। अब क्या करना है दोस्तों, एक एक Coil स्टार्टिंग का हो गई और दो Coil रनिंग की हो गई। तो अगर स्टार्टिंग का एक Coil जल जाता है तो रनिंग का भी दो Coil काटना पड़ता है और बाइंडिंग करना पड़ता है। तो दोस्तों ये तीन Coil को बाइंडिंग करेंगे तो ये जाकर पंखा कंप्लीट होगी। अभी भी इसमें सस्पिशन है दोस्तों कि अब तो ये जली हुई Coil निकल गई, और फिर से इसको पक्की टेस्टिंग करना है कि हमारी क्या ये स्टार्टिंग बाइंडिंग ठीक है या जो भी Coil रनिंग बाइंडिंग बची है वो बिल्कुल ठीक है कि वीक है कि ख़राब है। इसको टेस्ट करने के लिए दोस्तों सीरीज टेस्टिंग लैंप से इसको टेस्ट करना है। तो सबसे पहले इस तार के ऊपर जो पॉलिश है उसको हटा लेंगे। तो दोस्तों जो भी ये लीड निकली हुई है इन कॉइलों का, इसके ऊपर से पॉलिश को हटा दिया है। अब इसको हम चेक करेंगे स्टार्टिंग बाइंडिंग को और रनिंग बाइंडिंग को। इसको चेक करने का तरीका एक है दोस्तों। अब हमारे पहले सबसे पहले स्टार्टिंग बाइंडिंग को मैं चेक कर रहा हूँ। तो स्टार्टिंग बाइंडिंग का एक लीड ये है लाल वाला जो कॉमन बनी हुई थी, और स्टार्टिंग बाइंडिंग का दूसरी वाली लीड ये है दोस्तों ये। तो दोनों लीड में हम इस अपने टेस्टिंग सीरीज लैम्प के वायर को जोड़ लेंगे, जैसे मैंने जोड़ लिया इसको, और इसे टेस्टिंग सीरीज लैम्प को इसको लगा देंगे इसमें। देखिए दोस्तों बल्ब ग्लो करने लगी। मैं स्टार्टिंग चेक कर रहा हूँ। अब जितने Coil स्टार्टिंग के हैं, जैसे दो दो चार दो छः एक सात Coil स्टार्टिंग बाइंडिंग में बचे हुए हैं, एक Coil को मैं निकाल दिया हूँ। तो सातों Coil के सामने दोस्तों हम मैग्नेट चेक करेंगे, ऐसे मैग्नेट कि सातों Coil के हमको मैग्नेट बन रहा है कि नहीं। देखिए दोस्तों अभी तक सब Coil में मैग्नेट बन रहा है।
ये बिल्कुल बन रहा है, मैग्नेट बन रहा है बिल्कुल। तो दोस्तों इस बचे हुए स्टार्टिंग Coil के सातों Coil में मैग्नेट बढ़िया बन रहा है, इसका मतलब हमारी सातों Coil सही है, एक Coil ही जली हुई थी। अब टेस्टिंग सीरीज लैम्प को निकालेंगे और इसी सिलसिले से रनिंग वाइंडिंग वाले को बचे हुए छः Coil को हम चेक करेंगे। तो आइए इसमें भी टेस्टिंग सीरीज लैम्प से छः Coil को चेक कर लेते हैं कि इस Coil का पोजीशन क्या है। तो मैंने वायर को जोड़ दिया है, टेस्टिंग सीरीज लैम्प लगा लिया, बल्ब ग्लो करने लगी। इसका मैग्नेट भी हम चेक करेंगे सेम वैसे ही। तो दोस्तों इस छः कॉइलों का मैग्नेट बहुत ही बढ़िया बन रहा है। तो हमको कंफर्म हो गया कि ये हमारी रनिंग की छः Coil और स्टार्टिंग की Coil बिल्कुल ठीक है। अगर ये ठीक नहीं रहती, अंदर से शॉर्ट हुई रहती, जो Coil शॉर्ट रहती उसके सामने मैग्नेट नहीं बनती। तो ये कंफर्म हो गया कि हमारी ये सारे Coil सही है। अब दोस्तों जैसे ये Coil यहाँ पे बाइंडिंग हुई होगी तो ये बाइंडिंग एक उल्टी और एक सीधी होती है दोस्तों। बगल वाले Coil के थ्रू हम देख लेंगे कि हमारी बाइंडिंग ये किस पोजीशन में है। जिस पोजीशन में ये Coil की बाइंडिंग हुई रही होगी उसके उल्टा पोजीशन में इस Coil को बाइंडिंग करेंगे दोस्तों। ये हाई स्पीड की पंखा है, अलग अलग रहते हुए भी ये उल्टी सीधी उल्टी सीधी बाइंडिंग हुई रहती है। तो दोस्तों सेम इसका बाइंडिंग उसी तरह हम करेंगे जैसे चौदह प्लस चौदह Coil का बाइंडिंग किए थे। तो अगर वो बाइंडिंग आपको जानना है कि किस तरह होता है तो ऊपर आई लिंक बटन दबाकर उस वीडियो को देख सकते हैं जो वीडियो मैं पहले डाल रखा हूं, उसमें आप सीख सकते हैं इसका बाइंडिंग कैसे की जाती है। तो आइए दोस्तों, एक Coil स्टार्टिंग बाइंडिंग और दो Coil रनिंग बाइंडिंग को हम बाइंडिंग करके और तुरंत इसको फिर यहाँ पे लाते हैं और फिर चेक करके दिखाते हैं कि इसकी पोजीशन क्या है। तो आइए इसको फटाफट हाथ से रिवाइंडिंग कर लेते हैं। हाँ तो दोस्तों मैंने इसकी जली हुई Coil को बाइंडिंग कर दिया है। जैसे आपको दिखा दूं, ये जो एक Coil दिख रही है ये स्टार्टिंग का जली हुई Coil थी जिसको मैं नया बाइंडिंग कर दिया हूँ और इसके ऊपर दोनों Coil को भी नया बाइंडिंग हुआ है। ये तो जली नहीं थी लेकिन इसको काटना मजबूरी था क्योंकि इसको बिना काटे ये Coil बन नहीं पाती। तो ये तीनों Coil को मैंने बाइंडिंग कर दिया है। और आपको कनेक्शन बता दूं कि ये नया Coil है दोनों, तो ये पुराने वाले Coil से जो यहाँ पे लीड निकली हुई थी ये नए Coil को जोड़ रही है। तो यहाँ पे मैंने ज्वाइंट करके ये स्लिप लगा दिया हूँ, एक नंबर का स्लिप। और इस साइड भी ये पुरानी Coil है, ये नई Coil है, तो इसका भी स्लिप मैं लगा दिया हूँ ज्वाइंट करके एक नंबर का, और सोल्डिंग भी कर दिया हूँ। और स्टार्टिंग Coil में भी ये ये पुरानी वाली Coil है, ये नई वाली Coil है, तो ये वाली कनेक्शन यहाँ पे जुट रही है, इसमें भी स्लिप मैंने लगा दिया। और दोस्तों इसका लीड भी मैं निकाल दिया हूँ कि एक रनिंग और एक स्टार्टिंग मिलाकर कॉमन ये निकल चुका है, जो पुरानी वाली ही लीड है।
जैसे पहले थी, और सेम ये भी पुरानी वाली ही लीड है दोस्तों। स्टार्टिंग वाइंडिंग का लीड है हरी वाली और ये रनिंग वाइंडिंग का लीड है पीली वाली और ये कॉमन है लाल वाली। तो दोस्तों अगर ये लीड निकालने वाली वीडियो अगर आप देखना चाहेंगे तो ऊपर आई बटन दबाकर देख सकते हैं कि लीड को कैसे निकाला जाता है। आइए दोस्तों इसको टेस्ट कर लिया जाए कि ये बाइंडिंग सही है कि नहीं। तो इसको टेस्टिंग सीरीज लैम्प से टेस्ट करेंगे, सब कॉमन के साथ स्टार्टिंग सही करें, टेस्ट करेंगे, बिल्कुल ठीक है, बॉडी भी नहीं है और रनिंग भी ठीक है और बॉडी भी नहीं है। तो दोस्तों ये तो रहा बाइंडिंग की काम। अब मैं इसका डाटा आपको बताता चलूँ कि इस आठ प्लस आठ Coil वाले पंखे की डाटा क्या है। तो दोस्तों इसमें स्लॉट है सोलह प्लस सोलह, अंदर सोलह स्लॉट है और बाहर सोलह स्लॉट है, और Coil है आठ प्लस आठ, आठ स्टार्टिंग में है और रनिंग में भी आठ है, क्योंकि आठ प्लस आठ से ही हाई स्पीड बनती है। अगर सोलह प्लस सोलह Coil रहता तो ये हाई स्पीड नहीं होती। तो दोस्तों इसकी स्टेटर की चौड़ाई चौदह एम एम है और इसके स्टार्टिंग वाइंडिंग में पैंतीस नंबर का तार लगा हुआ है जिसका टर्न है चार सौ नब्बे, और इसके रनिंग वाइंडिंग में भी पैंतीस नंबर का तार लगा हुआ है जिसका टर्न है पाँच सौ बीस। तो दोस्तों ये रहा इसका डाटा। तो इस डाटे से आप हाई स्पीड का पंखा कोई भी बांधेंगे, स्पीड बढ़िया रहेगी और अच्छी रहेगी। आइए दोस्तों इस बाइंडिंग को आप टेस्ट करके दिखाते हैं बॉडी के साथ फिट करके कि इसकी स्पीड क्या है और ये कैसे चल रही है। तो आइए इसको फटाफट सेट कर लेते हैं। पंखा को कैसे खोलते हैं, कैसे सेट करते हैं दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको देखना है, मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ, ऊपर आई बटन दबाकर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों मैंने इस पंखे को पूरी तरह से फिट कर लिया है और कैपेसिटर के साथ भी कनेक्शन मैंने इसका कर लिया है। इसमें टू पॉइंट फाइव का कैपेसिटर लगा हुआ है और कैपेसिटर के साथ रनिंग स्टार्टिंग का भी कनेक्शन हो गया है। अगर कैपेसिटर के साथ रनिंग स्टार्टिंग का कनेक्शन आप जानना चाहते हैं तो ऊपर वीडियो लिस्ट में आई बटन दबाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों आइए अब इसको टेस्ट करके देखते हैं कि इसकी स्पीड क्या है। तो इसको टेस्टिंग सीरीज में मैं चेक कर रहा हूँ। तो दोस्तों इसकी स्पीड बहुत बढ़िया है, बिल्कुल हाई स्पीड में चल रही है। तो दोस्तों इस तरीके से आप एक Coil जली हुई किसी भी फ़ैन का, हाई स्पीड हो या लो स्पीड वाली कोई भी पंखा हो, आप अगर आपके पंखे का एक Coil जलता है तो इस तरीके से आप बाइंड कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा।